हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएँ।
Jyotish Ratan Kendra चैनल पर हमारे आप सभी प्रिय दर्शक गणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा। मेरी ओर से भी आप सभी को बहुत बहुत प्यार भरा नमस्कार। तो साथियों, आज हमारे चर्चा का विषय है कि जो 27 नक्षत्र हैं अश्विनी से लेकर रेवती तक, उसमें हम अब तक काफ़ी नक्षत्रों को लेकर के चर्चा कर चुके हैं, अलग-अलग नक्षत्रों को लेकर के। और चर्चा किस प्रकार की कि भाई किसी भी नक्षत्र में 27 में से अगर हमारे जो आप जातक हैं उनका जन्म हुआ है और इन्हीं के बीच में ही जन्म हुआ करता है, 27 नक्षत्रों में से कोई एक नक्षत्र होता है, तो उस नक्षत्र में जन्मे जो जातक हैं उनका कैसी विशेषताएं उनके अंदर होती है, कैसा व्यक्तित्व उनका होता है, किस प्रकार का उनका स्वभाव होता है, ये हम जानने की कोशिश कर रहे हैं इन नक्षत्रों के माध्यम से। और प्रत्येक नक्षत्र के चार चरण होते हैं साथियों, प्रथम चरण, द्वितीय चरण, तृतीय चरण और चतुर्थ चरण। तो अलग-अलग चरण, चरणों में जो जन्म होता है जिस जातक का भी, किसी भी नक्षत्र के चार चरण में से किसी भी एक चरण में जब उसका जन्म होता है तो उनकी विशेषताएं, उनका व्यक्तित्व, उनका स्वभाव भी उसी के हिसाब से ही अलग-अलग होता है। तो आज जो हम चर्चा करेंगे, जो हमारे मित्र स्वाति नक्षत्र में जिनका जन्म हुआ है, यानी कि स्वाति नक्षत्र में जन्मे जो जातक हैं उनकी क्या विशेषताएं हैं होती हैं और किस प्रकार का उनका स्वभाव होता है, ये जानेंगे। और अलग-अलग चार चरणों में स्वाति नक्षत्र के जिन जातकों का जन्म हुआ है उनके भी स्वभाव के विषय में जानेंगे और उनके व्यक्तित्व की चर्चा भी होगी। इसके अतिरिक्त चार चरणों के विषय में तो बात होगी, इसके अतिरिक्त कुछ ऐसी भी विशेषताएं होती हैं, कुछ इस प्रकार का भी व्यक्तित्व होता है कि चाहे वो किसी भी चरण में उनका जन्म क्यों ना हुआ हो, चाहे प्रथम में हो, चाहे द्वितीय में, चाहे तृतीय में, चाहे फोर्थ चरण में, यानी कि चतुर्थ चरण में, लेकिन कुछ ऐसी विशेषताएं हैं कि जो सभी में कॉमन रूप से पाई जाती हैं, उनके विषय में बाद में बात करेंगे। पहले चार चरणों के विषय में जानेंगे और उनका स्वास्थ्य कैसा रहता है, जो स्वाति नक्षत्र में पुरुष जो होते हैं जिनका जन्म होता है उनके स्वास्थ्य के विषय में जानेंगे, और महिलाओं के व्यक्तित्व और महिलाओं के स्वभाव की भी चर्चा होगी और उनके स्वास्थ्य को लेकर के भी कि भाई स्वाति नक्षत्र में आपका जन्म हुआ है तो आप कॉमन रूप से किस प्रकार की महिलाओं में विशेषताएं होती हैं और किस प्रकार की पुरुषों में विशेषताएं होती हैं या उनका व्यक्तित्व होता है और कैसा उनका स्वभाव होता है। तो आइए चर्चा को आरंभ करते हैं जो हमारे मित्र स्वाति नक्षत्र में जिनका जन्म हुआ है उनके विषय में। तो वैदिक ज्योतिष में पंद्रहवां नक्षत्र स्वाति नक्षत्र ही है। ये पंद्रहवां नक्षत्र कहलाता है साथियों सत्ताईस में से, और यह एक शक्तिशाली भारतीय ज्योतिष नक्षत्र है जो राहु से भी संबंधित होता है और अत्यधिक महत्वाकांक्षी, रचनात्मक और स्वतंत्र कहे जाने वाले इस नक्षत्र के अंतर्गत जो जन्मे लोग हैं उनको बुद्धिमत्ता, आत्मविश्वास और नेतृत्व क्षमता के लिए भी जाना जाता है और जो परिवर्तनशील परिस्थितियों में लचीलापन और अनुकूलशीलता को दर्शाता है। ये नक्षत्र परिवर्तनों और नए परिवेश में अनुकूल बने रहने के सामर्थ्य प्रदान भी करता है। शुक्र द्वारा ये शासित तुला राशि से संबंधित होता है, इसलिए शुक्र द्वारा शासित होता है क्योंकि तुला राशि के स्वामी शुक्र हैं। और इस नक्षत्र के अंतर्गत जन्मे लोग संतुलन, कूटनीति, निष्पक्षता, उदारता और दयालुता के लिए बहुत अधिक जाने जाते हैं। शक्तिशाली और प्रभा-, प्रभावशाली ये नक्षत्र अपने साथ सौभाग्य लेकर के आता है, यानी कि जो जिस जातक का इस नक्षत्र में जन्म होता है उसकी बात कर रहे हैं। और वैदिक ज्योतिष के 27 नक्षत्रों में से एक स्वाति नक्षत्र के चार जो चरण हैं, जिनमें अलग-अलग चार चरणों में जिन जातकों का जन्म हुआ है उनके विषय में भी बताएंगे। सबसे पहले बात करेंगे कि स्वाति नक्षत्र के प्रथम चरण में जो जन्मे जातक हैं उनके व्यक्तित्व और उनके स्वभाव के विषय में। तो इस नक्षत्र का जो पहला चरण है साथियों, वो गुरु बृहस्पति के नवांश में पड़ता है और इसी के साथ इस चरण में गुरु और शुक्र और राहु पर गंभीर प्रभाव रहता है इन तीनों ग्रहों का जातक पर, उसके जीवन पर। और वे अधिकार, शक्ति और मान्यता की लालसा रखने के साथ साथ दिखने में भी काफी सुंदर होते हैं वो जातक जिनका प्रथम चरण में स्वाति नक्षत्र के जन्म होता है, उनके अंदर ये विशेषताएं होती हैं। अब बात करेंगे द्वितीय चरण में जिनका जन्म हुआ है स्वाति नक्षत्र के, उन जातकों की विषय में। तो स्वाति नक्षत्र का दूसरा चरण जो है साथियों, वो मकर नवांश में पड़ता है और इस पर शनि का शासन होता है, शनि का प्रभाव रहता है द्वितीय चरण के जातकों पर जिनका जन्म हुआ है इसमें। तो इस चरण में जन्मे जो जातक हैं वो बहुत अच्छी व्यावसायिक समझ रखते हैं, उनकी बहुत अच्छी तीव्र बुद्धि होती है व्यवसाय को लेकर के, ये उनकी विशेषता होती है। अब बात करेंगे तृतीय चरण को लेकर के कि स्वाति नक्षत्र का जो तृतीय चरण है वो कुंभ नवांश में पड़ता है और इस पर भी शनि का ही प्रभाव रहता है, क्योंकि कुंभ राशि के जो स्वामी हैं वो भी शनिदेव हैं। तो तृतीय चरण में जिनका जन्म हुआ है स्वाति नक्षत्र के जातकों का, उनके ऊपर भी शनि का प्रभाव बना रहता है पूरे जीवन। और इस चरण में जन्मे लोग खर्चीले और कामी स्वभाव के होते हैं, खर्ची खर्च अधिक करते हैं धन का, और थोड़ा सा कामुकता इनके अंदर अधिक होती है। ये बहुत ही क्रोधी स्वभाव के भी होते हैं, गुस्सैल होते हैं। अब बात करेंगे कि स्वाति नक्षत्र के चतुर्थ चरण में जिन जातकों का जन्म हुआ है उनकी विशेषता क्या होती है। तो साथियों, चतुर्थ चरण में जिनका जन्म हुआ है स्वाति नक्षत्र के, तो ये चौथा चरण जो है मीन नवांश में पड़ता है और मीन राशि जो है उसके स्वामी गुरु बृहस्पति हैं, तो ये बृहस्पति द्वारा शासित होती है, यानी कि बृहस्पति का चतुर्थ चरण में जन्मे जातकों पर पूरा प्रभाव बना रहता है पूरे जीवन। तो इस चरण में जन्म लेने वाले जो लोग हैं काफ़ी बुद्धिमान होते हैं, लेकिन साथ में इमोशनल भी होते हैं, भावुक भी होते हैं। इनका सामाजिक दायरा काफ़ी बड़ा होता है और जो अक्सर इनके बचाव के कार्य काम में भी आता है और इनके बहुत से कार्य उसके ही कारण बन जाते हैं, क्योंकि इनका सामाजिक दायरा काफ़ी बड़ा जो होता है इसके वजह से। तो ये तो थी स्वाति नक्षत्र में चार अलग-अलग चरणों में जो जन्मे जातक हैं उनकी विशेषताएं, जिसके विषय में अभी हमने आपसे बात की है। अब हम जो बात करने जा रहे हैं पुरुषों के विषय में अलग करेंगे और महिलाओं के विषय में अलग करेंगे, वो ये करेंगे कि स्वाति नक्षत्र में इन चारों चरणों में, चाहे आप किसी भी चरण में जन्म हुआ है जातक का स्वाति नक्षत्र के, उसके अलावा कुछ ऐसी विशेषताएं हैं जो उनमें कॉमन रूप से पाई जाती हैं। जैसे कि पुरुषों की अगर हम बात करें तो देखिए, स्वाति नक्षत्र में जो जन्मे पुरुष हैं अपने आप ही सब कुछ करना पसंद करते हैं, मतलब अपने से ही सारे कार्य करना पसंद करते हैं स्वयं, और अपने ऊपर ज़्यादा कॉन्फिडेंस रहता है इनको, दूसरों पे विश्वास कम करते हैं, अपनों पर अपने ऊपर ज़्यादा रखते हैं विश्वास। ये सोचते हैं कि मैं ज़्यादा बेहतर कार्य कर सकता हूँ, अच्छे ढंग से कर सकता हूँ। और ये लोग जो हैं काफ़ी आत्मनिर्भर होते हैं और ये लोग उन गिने चुने लोगों में से एक होते हैं जो अपने जीवन के नियमों के साथ जी, जिंदगी जीते हैं, जीवन व्यतीत करते हैं। तो इनकी वजह से कोई परेशान ना हो, आहत ना हो, इस बात का भी ये बहुत विशेष ध्यान रखते हैं। और ये स्वभाव से बड़े रोमांटिक होते हैं और ये जातक प्यार की बड़ी चाह रखते हैं और एक निश्चित उम्र उम्र जो है पार करने के बाद सिंगल रहने की आदत इनकी नहीं होती, सिंगल रहना पसंद नहीं है इनको। अगर इनके नकारात्मक पक्ष की बात कर लें तो ये आमतौर पर लंबे समय तक काफ़ी बुरे दौर से भी गुजरते हैं अपने जीवन में। और ये ऐसा समय रहता है जब इन्हें अपने आसपास को कोई नहीं चाहिए होता, ये अकेलापन ही पसंद करते हैं और एकांत पसंद करते हैं। साथ ही स्वाति नक्षत्र में जन्म लेने वाले पुरुष कभी भी भूलते कुछ नहीं है, इसलिए ये लोग अपने बचपन की जो बुरी यादों को व्यस्क होने तक भी ढोते रहते हैं। ये 25 वर्ष की आयु के बाद ही अपनी पूरी क्षमता का उपयोग कर पाते हैं और इस उम्र के पहले तक इस नक्षत्र के जो पुरुष हैं वो आर्थिक और मानसिक दोनों तरीके के कष्टों को झेलते हैं। पेशे की दृष्टि से अगर हम बात करें तो इन जातकों के लिए सबसे अच्छा जो समय है वो 30 वर्ष की आयु से लेकर 60 वर्ष की आयु तक का है और इनका जो वैवाहिक जो जीवन है उसके सुखों का आनंद लेने के लिए इनको थोड़ा मेहनत अधिक करनी होती है, तब जाकर के इनको अपने वैवाहिक जीवन का सुख प्राप्त हो पाता है। अब इनके स्वास्थ्य की बात करते हैं पुरुषों के, जिनका जन्म स्वाति नक्षत्र के चाहे वो किसी भी चरण में हुआ है। तो देखिए, स्वाति नक्षत्र में जन्म लेने वाले पुरुषों का जो स्वास्थ्य काफ़ी उत्तम रहता है। हालांकि कभी-कभी इन्हें पेट की समस्या परेशान करती है या फिर बवासीर या हड्डियों में दर्द जैसी शारीरिक परेशानी भी होने की संभावना बनती है इनके जीवन में। अब आते हैं महिलाओं पर। महिलाओं की विशेषताओं की और उनके व्यक्तित्व की, उनकी स्वभाव की बात कर लेते हैं कि जिनका जन्म स्वाति नक्षत्र में चाहे वो किसी भी चरण में हुआ है, प्रथम से लेकर चतुर्थ तक, तो ये वो ऐसी विशेष सामान्य विशेषताएं हैं जो सभी में पाई जाती हैं स्वाति नक्षत्र में जन्म लेने वाले जो महिलाएं हैं। तो इस नक्षत्र में जन्मी महिलाएं बहुत ही मुखर होती हैं, सोशल भी होती हैं और जीवन में अपने लक्ष्यों के प्रति बहुत दृढ़ रहती हैं। जो लक्ष्य इन्होंने अपने लिए निश्चित किए हैं उनको लेकर के ये डगमगाती नहीं है। हालांकि इनके भीतर के ये गुण इन्हें धार्मिक होने से नहीं रोकते हैं। बेशक चाहे कितनी मतलब इनके उसमें कितनी आधुनिकता क्यों ना हो, लक्ष्यों को लेकर के जो ये प्रोग्राम बनाते हैं अपने जीवन को लेकर के आने वाले दिनों के कि क्या-क्या लक्ष्य प्राप्त करने जीवन में, तो उन वो इनके धार्मिक होने पर कोई किसी प्रकार का रोक नहीं लगा पाते हैं, इनको रोक नहीं सकते। तो ये जो हैं, ये अंदर के इनके जो गुण हैं वो धार्मिक भी होते हैं, धार्मिक विचारों के भी होती हैं ये महिलाएं। और क्योंकि ये महिलाएं मन से ईश्वर में बहुत आस्था रखती हैं, इन्हें नए मित्र बनाने में काफ़ी मुश्किलों का अपने जीवन में सामना करना पड़ता है, आसानी से मित्र इनके नहीं बनते हैं। और ऐसी ही स्थिति इनके सामने तब भी आती है जब इन्हें अपने लिए अब जीवन साथी की तलाश करनी होती है या जीवन साथी चुन का चुनाव करना होता है, तब भी इसी प्रकार की समस्याओं का सामना इन्हें करना पड़ जाता है। इसके साथ ही महिलाएं प्यार में बहुत वफादार और ईमानदार भी होती हैं ये।
और जानबूझ करके ये महिलाएं कभी भी किसी को चोट नहीं पहुंचाती हैं। और ये जीवन में आगे बढ़ते बढ़ के बहाने, मतलब बढ़ने में ही विश्वास रखती हैं। दृढ़ विश्वास रहता है इनका कि मुझे हमें कैसे आगे बढ़ना है। और इन्हें अपना ज़्यादा समय घर में बिताना अधिक पसंद होता है। यदि ये समर्पित होकर अपने कार्यों को करें तो उनको बहुत सफलतापूर्वक पूरे करती हैं ये। और ये पेशे में अपनी कल्पना से पूरे एक तरीके से जो इनकी कल्पना होती है, इमेजिनेशन जो होता है, उससे अधिक नाम और प्रसिद्धि भी ये कमा लेती हैं अगर अपने कार्य पर पूरा ईमानदारी से ये फोकस करके उन कार्यों को करें तो। तो जितना इन्होंने अपने लिए इमेजिन किया है उससे भी कहीं अधिक इन, अधिक इनको मान सम्मान की प्राप्ति हो जाती है अपने जीवन में। नेम फेम मिल जाता है इनको, जिसका इनको अंदाजा भी नहीं होता। इनको शिक्षा प्राप्त करने में भी काफ़ी बाधाओं का सामना करना पड़ जाता है, यहाँ तक कि, कि इनकी पढ़ाई ड्रॉप भी हो जाती है बीच बीच में। और यात्रा से संबंधित रोजगार या व्यापार अगर ये करें तो वो इनके लिए काफ़ी लाभकारी सिद्ध होता है। स्वास्थ्य की बात कर लेते हैं अंत में अब महिलाओं के, जिनका जन्म स्वाति नक्षत्र में हुआ है, तो इन महिलाओं का स्वास्थ्य अधिकांश समय अच्छा ही रहता है, लेकिन मानसिक स्वास्थ्य प्रभावित होता रहता है। मानसिक तनाव, टेंशन, ये थोड़ा सा मानसिक तौर पे अस्थिरता, यानी कि तनाव, टेंशन, ये चीज़ें ज़्यादा रहती हैं। और कभी-कभी डिप्रेशन जैसी चीज़ भी हो जाती है जीवन में, जिसके कारण ये महिलाएं काफ़ी अपने आप को थकान भी महसूस करती हैं। और इनको गर्भाशय और स्ट्रेस से संबंधित लक्षणों का ज़रूर ध्यान रखना चाहिए अपने जीवन में और उसकी केयर करनी चाहिए। तो मेरे प्रिय साथियों, आज की चर्चा में हमने स्वाति नक्षत्र में जन्मे जो जातक हैं, चाहे वो पुरुष हैं चाहे वो महिलाएं हैं, उनसे संबंधित जानकारी आपके साथ शेयर की है कि उनकी कैसा व्यक्तित्व होता है, कैसा उनका स्वभाव होता है और उनके अंदर क्या विशेषताएं होती हैं। पहले जानकारी आपको दी है हमने चरण के हिसाब से, उसके बाद जो कॉमन जानकारियाँ, मतलब जो कॉमन विशेषताएं होती हैं सभी के अंदर, फिर उसकी चर्चा आपके साथ हमने की है। हम ये आशा करते हैं कि आज का जो ये टॉपिक है स्वाति नक्षत्र को लेकर के, ये आपको काफ़ी पसंद आएगा। और अगर आपको ये पसंद आया है तो इसको लाइक ज़रूर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें, अधिक से अधिक मात्रा में वीडियो शेयर करें ताकि दूसरे लोग भी जानकारी का लाभ ले पाएँ। और यदि आप चाहते हैं आने वाले दिनों में जो भी वीडियोज़ हमारे एस्ट्रोलॉजी के टॉपिक पर बने, उन सभी की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और वो वीडियोज़ भी डायरेक्ट आप तक पहुंच पाएँ, तो उसके लिए फिर आपको करना होगा बेल आइकन को प्रेस। जी, तो इसी के साथ अब यहाँ पर हम अपनी वाणी को विराम देना चाहेंगे और अपने आप सभी जो मित्रगण हैं आपसे इजाज़त लेना चाहेंगे। तो इसी के साथ आप सभी का सहृदय बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।